दोस्तों, मैं हूँ रजनी और आप देख रहे हैं Rajnikirecipe. देखिए, आज मैं आपको लेकर आई हूँ गेहूँ के आटे से ही नाश्ता। जी हाँ, अगर आपके पास आटा बच गया है या फिर आप आटा मांड भी सकते हैं तो देखिए इससे बहुत ही हेल्दी नाश्ता बनता है। आज के बाद आप बाज़ार जाना ही भूल जाएँगे और अपने बच्चे को घर पर ही बनाकर खिलाने वाले हैं। देखिए, तो इसके लिए ले लिया है हमने गेहूँ का आटा, जो हमारे घरों में जिससे रोटियाँ बनाई जाती हैं, ये वही आटा है। और देखिए, मैंने एक कटोरी आटा लिया, इससे एक कटोरी आटे से बहुत सारा नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। बहुत सी जगह से पास्ता भी बोला जाता है। देखिए, अपनी अपनी भाषा में जिसमें भी बोला जाता है, बाकी होता ये नाश्ता ही है। तो देखिए, इसमें मैंने एक चम्मच ऑयल डाल लिया, जो भी आप खाना पसंद करते हैं वो ले सकते हैं। और देखिए, इसमें ज़्यादा नहीं, मैंने एक चुटकी नमक डाल लिया है, क्योंकि अगर नाश्ता बना रहे हैं तो हल्का सा नमक ज़रूर डालिए आप। और ऑयल भी आपको डालना है, चाहे आप देसी घी डालें या जो भी ऑयल आप खाना पसंद करते हैं वो सारे वो डालना ज़रूरी होता है, क्योंकि हम जो नाश्ता बना रहे हैं वो बहुत ही हेल्दी और देखिए टेस्टी बनेगा इस तरीके से। तो इसे हमने अच्छी तरीके से मैश कर लिया है और ऊपर से देखिए पानी डालना है धीरे धीरे कर कर, क्योंकि जो हम नाश्ता बनाने जा रहे हैं उसमें पानी ज़्यादा नहीं करना है, नहीं तो हमारा आटा पतला हो जाएगा तो नाश्ता नहीं बनने वाला है। तो आटे को आपको बहुत कैड़ा बनाना है ताकि वो आटा हमारा अच्छी तरीके से नाश्ता बनाने के काम आ सके। तो धीरे धीरे कर कर पानी ऐड करना है दोस्तों, इस तरीके से नहीं कि आप जल्दी कर दीजिए। तो इसीलिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि आपको थोड़ा थोड़ा पानी करना है। थोड़ा थोड़ा पानी कर कर जब आप इसे आटे को मान देंगे तो ये नाश्ता बनाने के लिए हमारा आटा हो जाएगा तैयार। देखिए ना, आस जो मैं नाश्ता बनाने जा रही हूँ उसके लिए आटा हमारा लगकर हो गया तैयार। और देखिए, अब इसे हम छोड़ देते पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट बाद हम चेक करेंगे। इतने हम देखिए हमने प्याज काट लिया, टमाटर काट लिया है। आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, जो भी आप सब्जी खाना पसंद कर सकते हैं वो डाल लीजिए। और देखिए, आटा पाँच मिनट बाद हमने एक लोई बना ली है, बड़ी सी बड़ी सी लोई बना लेनी है आपको। और देखिए, मैं अब इसे दिखा देती हूँ आपको बेल कर। देखिए, आप इसे चकले पर या फिर जो भी आपके पास हो उस पर बेल लीजिए, गोल चकोर जैसा भी आप बनाना चाहते हैं आकार। तो देखिए, मैंने इस तरह से बेल ली है। और देखिए, एक ढक्कन ले लिया है, इसकी लेयर ना ज़्यादा मोटी है ना ज़्यादा पतली है। इस तरीके से हम कट करेंगे इस नाश्ते को बनाने के लिए। देखिए, सारे नाश्ते को बनाने के लिए मैंने इस रोटी में कट लगा लिया। इसे धीरे धीरे कर कर हम हटा लेंगे, बहुत ही आसानी से हट जाता है। अगर देखिए थोड़ा कहीं रह गया है तो दोबारा से ढक्कन रखिए और प्रेस कर दीजिए तो ये आसानी से निकल जाएगा। दोस्तों, आज तक आपने जितने नाश्ते खाए होंगे सबसे अच्छा, सबसे हेल्दी नाश्ता है और बहुत ही जल्दी और झटपट बनकर तैयार हो जाता है। जब कभी बच्चे स्कूल जाने के लिए ज़िद करें, क्योंकि स्कूल सभी के खुल गए हैं, तो इस टाइम पर बहुत ही जल्दी और झटपट बनकर तैयार हो जाता है नाश्ता। और आज के बाद आप बाज़ार से बिल्कुल नहीं लाएंगे। इसे पास्ता भी कहते हैं और बहुत सी जगह से नाश्ता भी कहते हैं। देखिए, हमारे यहाँ तो इसे पास्ते का नाम दिया गया है, लेकिन आप जो नाम देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। देखिए, डिज़ाइन आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। देखिए, इस तरह से भी बना सकते हैं, दोनों तरफ से खुला हुआ, या फिर आप इसे दोनों तरफ से बंद भी कर सकते हैं इस तरह से।
देखिए, इस तरह का भी नाश्ता आप इसे बना सकते हैं। डिज़ाइन आप अपने हिसाब से बना लीजिए। देखिए, मैं भी इसका बनाकर दिखा देती हूँ। मैं इसके इस तरह से बनाऊँगी। देखिए, जो बाज़ार में नाश्ता हमें मिलता है वो मैदा का बना हुआ होता है और मैदा आपको मालूम ही होगा कि पेट के लिए बहुत नुकसानदायक होती है। तो इसीलिए आप अपने घर पर ही बनाइए और बच्चों को हेल्दी नाश्ता खिलाने की ज़िम्मेदारी देखिए माँ की ही होती है। तो जो भी माँ मेरी इस video को देख रहे हैं, प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी इस नाश्ते का फ़ायदा उठा सकें, क्योंकि हमारे घर पर ही है एक हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनाने की कैसी recipe जो हम अपने घर से ही बना सकते हैं बच्चों को। देखिए तो ये मैंने डिज़ाइन बना लिया है, आप देख सकते हैं। इसी तरीके का डिज़ाइन आप चाहें तो डिज़ाइन तो अपने हिसाब से ही बना सकते हैं। तो देखिए, ये ले लिया है मैंने एक लीटर पानी। आपको एक कटोरी नाश्ता बनाने जा रहे हैं तो उसके लिए एक लीटर पानी चाहिए ही होगा। और देखिए, इसे अच्छी तरीके से उबाल आ जाना है, तब जाकर हम अपने इस नाश्ते को डालेंगे। इससे पहले नहीं डालना है दोस्तों, अगर आपके पानी में उबाल नहीं आया है तो नाश्ते को नहीं डालना है। तो देखिए, जैसे ही पानी में उबाल आ जाता है उसके बाद जो है इसमें हल्का सा हमने नाश्ता भी डाल दिया है, एक चम्मच में, ज़्यादा नहीं, आधी चम्मच इसमें ऑयल डालने वाले हैं। वैसे तो ये नाश्ता आपस में चिपकता नहीं है, लेकिन फिर भी हमने हल्का सा ऑयल डाल दिया है। तो इसे ढक देते हैं आप, इसे हमें पंद्रह मिनट तक पकाना है। इस बात का आपको ध्यान रखना है दोस्तों, दस से पंद्रह मिनट बिल्कुल पकाना ही पकाना है, क्योंकि ये गेहूँ का आटा है और आटा जब तक अच्छी तरीके से पकेगा नहीं तो हमारा नाश्ता भी नहीं बनने वाला है। तो 10 से 15 मिनट अच्छी तरीके से पकाइए, उसका कलर चेंज हो जाएगा और बहुत अच्छा बनकर तैयार होगा। तो देखिए, मैंने इसे निकाल लिया। इस झारे से आप इसे निकालेंगे तो पानी भी नहीं रहेगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है कि इस नाश्ते में पानी नहीं रहना चाहिए, तब जाकर हमारा ये नाश्ता बनता है अच्छा। तो देखिए, इसी तरीके से आपके पास झारा नहीं है तो आप जिस चीज़ से निकालना चाहें, कपड़े पर भी इसे निकाल सकते हैं, ताकि पानी, ये नाश्ता ऊपर रह जाएगा और पानी नीचे आ जाएगा। तो देखिए, नाश्ते के लिए मैंने एक कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई में मैंने डाल लिया है राई। आप इसे राई से ज़रूर बनाना, वैसे तो इसे तिल से भी बना सकते हैं, लेकिन राई का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। राई के साथ हींग डाल लिया है, कड़े पत्ते डाल लिए हैं और देखिए इन सारी चीज़ों को डालने के बाद हम डाल लेंगे इसमें प्याज। सब्जी वैसे आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें बहुत कम सब्जियां ऐड कर रही हूँ। तो देखिए मैंने प्याज डाल लिया और प्याज को भी सोटे कर लेते हैं अच्छी तरीके से। टमाटर डाल लिया, एक टमाटर लिया, एक प्याज ली है और नमक डाल लिया। नमक हमने पहले भी अपने नाश्ते में डाला था तो कम ही ऐड करना है आपको, इस बात का ध्यान रखें, नहीं तो नाश्ते में ज़्यादा नमक हो जाएगा। तो देखिए ये मैंने सारी चीज़ डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से फ्राई करना है ताकि टमाटर भी हमारे अच्छी तरह से गल जाएं।
दोस्तों, मैं याद दिला दूं, अगर आपको मेरी बनी ये video पसंद आई तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए। देखिए, जो हमने पास्ते को बनाकर रखा है वो भी इसमें डाल लिया है और इसे डालने के बाद इसे हम चलाएंगे अच्छी तरीके से। आज हम इसमें एक चीज़ नहीं डाल रहे हैं। क्यों नहीं डाल रहे हैं? क्योंकि आज ये नाश्ता अपने आप में ही इतना टेस्टी बनकर तैयार होगा दोस्तों, बहुत ज़्यादा। आज हम इसमें हल्दी ऐड नहीं करने वाले हैं क्योंकि मेरे बच्चों को ये हल्दी ऐड करा हुआ नाश्ता अच्छा नहीं लगता, क्योंकि ये पास्ते की तरह बनाया है तो इसमें हमने हल्दी बिल्कुल भी ऐड नहीं की है। और देखिए, इसमें डाल लिया है मैंने मिर्च। आप चाहें तो इसमें चाट पाउडर भी डाल सकते हैं। जो भी आपके पास मसाले हैं वो आप इसमें डालिए, लेकिन मसाले बहुत कम है यूज कीजिए क्योंकि हमने इसे बच्चों के लिए बनाया है, बच्चों को ज़्यादा मसाला नहीं दिए जाते। तो देखिए, इसे आपको दो मिनट के लिए ढक देना है। दो मिनट के बाद आप इसे चेक कीजिए तो नाश्ता हमारा बनकर तैयार हो जाएगा, क्योंकि जो हमने मसाले इसमें ऐड किए हैं वो सारे अच्छी तरीके से मिल जाते हैं। तो देखिए, अब ये नाश्ता भी हमारा बनकर तैयार हो गया। और चलिए तो मैं इसे सर्व कर कर भी आपको दिखा देती हूँ। एक प्लेट ले ली है और प्लेट में आप देख सकते हैं इसका कलर भी बहुत अच्छा आया हुआ है, देखते ही मुंह में पानी आ जाएगा और आप इसे रोज़ बनाने की ज़िद करेंगे। इस तरीके का नाश्ता ये बनकर तैयार हुआ है। दोस्तों, मैं फिर से याद दिला दूं, हमारी मेहनत अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ताकि आपका सपोर्ट हमारे लिए बहुत बहुत ज़रूरी है।